इस वीडियो में दिखाई जाने वाले सभी पाक्र काच्पनिक हैं, इसका किसी भी जाती धर्म या किसी भी सम्मूफ से सम्मधित कोई भी रिलिजनेशेट नहीं है, अगर या किसी से सम्मधित पाया जाता है तो अब अस एक संयोग मात्र होगा, ये वीडियो एडूकेशन प अबरिकार का गलत बेवार करें, धन्यवाद झूhem, और अन्यवाद झाल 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 यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कट्पूतली मूवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारे ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तो सार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण काम कारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रुक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है काफी ज़्यादा महतपूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को दीप सिखा देशमुग दुवार अनिर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुके भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड़ डूल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पष्ट सावित हुई थी और अक्षे कुमार की समसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल् इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ शकानी तु Baptist रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानस्वन यह अधारिस फिल्म है भात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो बहत्रिन कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लो बात करने वाले हैं कटपुतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस के लेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक अच्छे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कटपुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन यह अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अरजन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्तुर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है फसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस के लेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को दीप सिखा देशमुख द्वार अनिर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार तृवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखो गे तो बहत्तरट काम कारों को करने के लिए एक संदीद काफ़ी अच्छी चीजों में दिखाई गई है इक्छे-कुमार इसमें एसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पून और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो ताकि आपके राय जो है वह काफी कामा सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तूं आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे YouTube से लिए और किस तरीके से कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंट्रियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल् इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रतनांसन। यह अधारिस फिल्म है को सबस्रें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाई जाये गा आपको महत्तरिण एक्टर के साथ पहत्रिण चीजों को दिखाय जाये और दिव्य वक्ति के रूप में खाफी एच्छा रक्टर हुआ है छोय को दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्य और इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है फसंद भी किया दा और लोगों में काफी जञ़ादा इसकी चर्चे हैं क्रेज तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और अप पने राय वी जरूर हमारे साथ सेयर किजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वह काफी ज्यदा महत्पूर्ण है हमारे लिए और सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल मे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब् हैं तो वीडियो को पूरा कंटियू जरूर देखेगा अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दिजेगा तो दोस्तों कट-पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन 70 के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज है तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अब ही का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कट्पूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड स्थावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जान्कारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंट्रियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्छे कुमार के फैंस है तो वीडियो को लाइक करते जिएकँ दोस्तों के साथ सेर भी जरूर करते जेंस το हारते हिंदी भासा की मनुबै गानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निदसित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्रभूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा न ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और से रतनानशन ये अधार्यच किलं में भात करें इस फिल्म में टेखाय जाएगा आपको बहेत्रीण एक्टर साथ फैसा चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षि कुमार इसमें S.I. अरदन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्सी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप झाय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वह काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूटü SEANnięल में । दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कट लॉकपस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंट्रियू जरूर देखेगा और अगर प्रातु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्वित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्य भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन र कहानित उसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम-कुमार की है और रत्नान-शन यह अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे क तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेर किजेगा ताकि आपके राय जो हैं वह काफी ज्यादा महत्पूर्ट है हमारे लिए दिया और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म, देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लो करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पस्टर सावित हुई थी और अक्ष से खुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्वित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ share कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों देखे से यह कमाई करके ब्लॉग पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगना वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भ वारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो ग均ए तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों ये फिल्म काफी जादा महत्पून और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देका जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे एं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना थ इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी लाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों के साथ शेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत M. तिवारी द्वारा निर्द बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ पहत्रिण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इससे जब देखोगे तो हुआत्रिण काम कारो होकरने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ share कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक्पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिление की वारी युजा जाने वाली एक पहत्रिण एक्टर के साथ दिखाए जाने वाली महतिपुरुण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देसित 2018 में तमिल फिल्म रष्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारे ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तो सार्थ रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अरधन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज्यादा महत्पून और ही ट साविद हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किए दा रहा है और लोगों में काफी ज्यादा इसकी चर्चे हैं ग्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फि भगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको द आने बाले हैं तो बिडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्छे कुमार के फैंस है तो बिडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दिजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत M. तिवारी दुआरा निर्दैसित और प बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है। इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे। इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता के कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिज फिल्म है। बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है। एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है। तो दोस्तों ये फिल्म काफी जादा महत्पूल और हिट सावित हुई है। इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है। पसंद भी किया जा रहा है। और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं। तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा। और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर क आपके राइज हो है वो काफ़ी काम Master दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार द दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारी यूट्यू गश्व ह्मaning दोस्तों आज की स्वीडियो में परकने वाले हैं कटपुतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल् इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ और लूड़न जाया है जीत शानी तुσαर्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत रतनांसं यह अधारिस फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रीन फिल्मों में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रीन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिर्यू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी दवारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का द एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तो सार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाय जाए एक्षे कुमार इसमें एसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है और अपने राए भी ज़रूर हमारे साथ सेहर किईएगा ताकि आपके राए जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस किलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिर्यू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दिजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंट्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फि इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ तो इसनन सन रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत रतनानशन यह अधारिज फिल्म भालत करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाये जाएगा आपको 62 एक्टर के साद controller के साथ 77 चीजों को दिखाये जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज है तो आप इसके बारे में क्या सोचते है ज़रूर बताईएगा और आप अपने राय भी ज़रूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राई को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेएर केज़ेगा ताकि आपके राई जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंट्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फि इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ कहानी तुसार्थ रिवेधी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत नानसन यह अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 पामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राई को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राई जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड ड्रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक्पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिर्यू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राथ दिलर फिल् इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ उसारत्रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानसन अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाये जाएगा आपको 277 एक्टर के साथ 278 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 279 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग निर्बित दोचारवार्वाइस की भारतिहंदी भासा की मनुबई क्यानिक प्राद दिवर फिल्म है और यह फिल्म, 572 पर दीजाले ग्रदारों में महत्पूरण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निदेशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्चे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में, तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 17 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो 72 काम कारों को करने के लिए एक संदिध काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें एसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रुक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्ल जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंग करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरग भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया प्ठकता की कहानित उसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन यह अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्छे कुमार इसमें एसा अर्जान सेटी के रूप में हैं, और दिव्यवक्षी के रूप में भी ध्यक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वह काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंट्मिन के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्वित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक 72 एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सूचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्षन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से ब्हत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 काम कारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है, पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सूचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राई भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राई जो हैं वो काफी जादा महतपूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ share कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कु कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दिजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का इसमुक दुओर अनिर्वित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबै गानिक प्रात्ति और फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्तर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अरधन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ share कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक्पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबई गानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासन रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्वभूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की क तो इस फिल्म में दिखाये जाएगा आपको बहत्रण एक्टर के साथ 77 को दिखाये जाएगा और एससे जब देखोगे तो 77 कामकार हो करने की लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ share कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक्पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अच्छे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ शेर भी जरूर कर दिजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाए जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाए जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देसित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिं मुक्पल भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्ट रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन यह अधारिस फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं तो आप इसके सबस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्योब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्ट सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुख द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबई गानीकठ दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहतरिन करदारों में दिखाई जाने वाली इस फिल्म को लिखीत और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्टा सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसी का लेक एर चंद्रचूर सिंग और सरगुन महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्सी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो ताकि आपके राय जो है वह काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कित थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आप आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पु द्वारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारो में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता क के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन यह अधा काम कारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में हैं और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सूचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है काफी ज़्यादा महतपूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का सवागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आजकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितنا घा इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से पहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबई गानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देसित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देसन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचत ने इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूड्य चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्ट सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी, जेकी भंगनानी और दीपी का देश दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण काम कारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रुक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से पहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भार्थि हिंदी भासा की मनुबई गानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमील फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एक्टर हुआ है तो दोस्तों ये फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज है तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार की सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कांटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल् इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ लगए बत करें इस्ट आपको बहत्रिन एक्टर के साथ है और आप इसे जब देखो ए तो बहत्रिन कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजें में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें एसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट क दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के सा अग्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है असीम अरोडा ने किया है पठ कता के कहानीत उसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसं यह अधारिस फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वह काफी ज्यादा महत्पूल है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते है तो आप कुछ जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वह काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंट्रियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों के साथ सेर भी वासु भंगनानी, जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारे निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबै ग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में अक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन 187 रिवेधी ने किया है कहानィ इसका राम कुमार की है और रत्नानसन यह अधायरीज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाये जाएगा आपको बहत्रण एक्टर के साथ बहत्रण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इससे जब देखोगे तो बहत् अधिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ share कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें S.I.adन 70 के रूप में है, और दिव्यवक्सी के रूप में भी काफी एच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप है राय कुछ जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो हैं वो काफी काम आसके तो दौस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस के लेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल् इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइ कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसन यह अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ पहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्मों में से एक यह किस प्रकार से पहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारत्य हिंदी भासा की मनुबैग्य किरदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरग भूमिका में रक्षे-कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको रॉइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता के कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत रतनानशन ये अधारिश फिल काम कारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो में